एक्ससाइज नमर एक डंबल एमर करल इस एक्ससाइज से बाइसेप्स के साथ साथ ब्रेक्यालिस मसल भी टारगेट होता है जिससे आमस का साइज तीजी से बढ़ता है इसे परफॉर्म करने के लिए दोनों आतों में डंबल को न्यूट्रल गृप में पकड़ कर खड़े हो जाएं और बोडी को स्टेवल रखते हुए औल्टरनेटिंग एंड से डंबल को उपर की और लाकर करल करें और उसी स्पीड के साथ डंबल को नीचे की और लेकर जाएं आप इस एक्ससाइज के तीन से चार सेट बारा से पंदरा रिपिटेशन के लगाएं एक्ससाइज न अपने शोल्डर की चोड़ाई से थोड़ा सा बाहर से पकड़ कर हातों को आगे की और करते हुए बारवल को शोल्डर लेवल तक उपर लाएं और दीरे दीरे उसी फॉर्म के साथ बारवल को नीचे लेकर आएं आप इसके तीन से चार सेट दस से बारा रिपिटेशन के ल आएं एकसाइज नमर तीन इनकलाइन डंबल करल दोस्तो इस एकसाइज से बाइसेप्स का लॉंग एड मसल टारगेट होता है साथ में बाइसेप्स को आईसोलेट बनाता है इसे पफॉर्म करने के लिए दोना आतों में अलके डंबल लेकर इनकलाइन बेंच पर बैक शपो कर जाएं आप इसके तीन सेट दस से बार रिपिटेशन के लगाएं एकसाइज नमर चार इजी बार स्पैडर करल इससे बाइसेप्स ब्राकी और ब्रेक्यालिस मसल टारगेट होता है इसे करने के लिए निकलाइन बेंच पर चेस्ट के शपोट में लेड जाएं जैसा एजी बार को अपने शोल्डर की और उपर उठाएं तो बाइसेप्स मसल को स्कुईज करें फिर उसी फॉम के साथ इजी बार को नीचे लेकर जाएं तो बाइसेप्स मसल को स्ट्रेच करें लाइट वेट का यूज करते हुए आप इसके तीन से चार सेट बारह से पंदरा एपिटेशन के लगाएं एक्ससाइज नमर पांच केबल बाइसेप करल इसे करने के लिए केबल मसीन के लोवेश्ट लॉक पर स्ट्रेट बार या केबल रोप एंडल को अटेच करके मसीन के सामने फेस करके खड़े हो जाएं और दौन आतों से एंडल को बकड लें अपनी ब करें फिर उसी फॉर्म के साथ एंडल को नीचे लेकर आएं तो बाइसेप्स मसल को स्ट्रेच करें इससे बाइसेप्स ब्राकी ब्रेक्यालिस और ब्रेक्योडियालिस मसल टारगेट होता है आप इसके तीन से चार सेट बारा से पंदरा रेपिटेशन के लगाएं मसल टारगेट होता है इसे करने के लिए दोनों आतों से प्लेट को पकड़ लें अपनी एलबो को बोडी के क्लोज और आतों को आगे रखते हुए प्लेट को अपने शोल्डर की और उपर उठाएं तो एक सेकंड ओल्ड करें बाइसेप्स और फोरा मसल को स्क्वीज करें फिर उसी फॉर्म के साथ प्लेट को नीचे लेकर आएं इस मूमेंटम के दोरान आप अपनी बोडी को स्टेवल रखें कंट्रॉल वेट के साथ आप इसके तीन से चार सेट दस से पंदरा रिपीटेशन के लगाएं एक्ससाइज नमर साथ डंबल जोटमें करल दोस्तों इ से बाइसेप्स और फोरा मसल टारगेट होता है इसे करने के लिए दोनों आतों में डंबल लेकर सीधे खड़े हो जाएं और डंबल करल की पोजीशन में डंबल को अपने शोल्डर की योर उपर उठाएं फिर अपनी कलाईयों को रोटेट करते हुए डंबल को रिवर्स कर करल की पोजीशन में नीचे लेकर आएं फिर डंबल करल की पोजीशन में कलाईयों को रोटेट कर लें इसी फॉर्म के साथ आपको इसके तीन से चार सेक्ट बारा से पंदरा रिपिटेशन के लगाने हैं